आइए आगे बढ़ते हुए वर्गमूल सात जो कि अपरिमेय संख्या है पर विचार करते हैं। मान लेते हैं कि वर्गमूल सात परिमेय संख्या है। अतः हम दो पूर्णांक a और b ऐसे प्राप्त कर सकते हैं कि वर्गमूल सात बराबर a बटा b हो और b शून्य के बराबर नहीं हो। मान लीजिए कि a और b में एक के अतिरिक्त कोई अन्य उभयनिष्ठ गुणनखंड यानी कि कॉमन फैक्टर नहीं है, जहां a और b सह अभाज्य यानी कि को प्राइम है। दोनों पक्षों का वर्ग कर इसे पुनर्व्यवस्थित यानी कि रीअरेंज करने से हमें सात बी की घात दो बराबर ए की घात दो प्राप्त होता है। इसका अर्थ है कि सात ए की घात दो को विभाजित करता है, इसलिए सात ए को भी विभाजित करेगा। मान लेते हैं जब हम ए को सात से विभाजित करते हैं तब हमें भागफल के रूप में c प्राप्त होता है, जहां c पूर्णांक है। A का मान समीकरण एक में हल करने पर हमें b की घात दो बराबर सात गुणा c की घात दो प्राप्त होता है। इससे पता चलता है कि सात b की घात दो को विभाजित करता है, तब सात b को भी विभाजित करेगा। दी गई अपरिमेय संख्या वर्गमूल सात के अनुसार हमें यहाँ दो परिणाम मिलते हैं, जिससे हमें ज्ञात होता है कि a और b में कम से कम एक उभयनिष्ठ गुणनखंड यानी कि कॉमन फैक्टर सात है। ध्यान दीजिए कि हमने माना था कि a और b में एक के अतिरिक्त अन्य कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। यहाँ उसका विपरीत या विरोधाभास यानी कि कॉन्ट्रडिक्शन प्राप्त होता है। यह विरोधाभास हमें इसलिए प्राप्त हुआ क्योंकि हमने एक गलत या त्रुटिपूर्ण कल्पना यानी कि इनकरेक्ट अजम्पशन कर ली है कि वर्गमूल सात एक परिमेय संख्या है। अतः हमें यह मालूम हो गया है कि वर्गमूल सात एक अपरिमेय संख्या है क्योंकि हमें a और b में कम से कम एक के अतिरिक्त अन्य उभयनिष्ठ गुणनखंड प्राप्त हुआ। आज हमने इस वीडियो में अपरिमेय संख्या से संबंधित प्रमेय यानी कि theorems related to irrational number के बारे में अध्ययन किया। अगली वीडियो में हम इससे संबंधित उदाहरण देखेंगे।